ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, मैं नित्यानंद पांडे आपके अपने चैनल Nitya Sadhna में आपका स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे महाशिवरात्रि 2024 के बारे में। महाशिवरात्रि का ऐसा शुभ संयोग बन रहा है कि अगर महाशिवरात्रि के दिन आप यह सात उपाय कर लेते हैं, यह आजमाए हुए उपाय हैं, अगर इस सात उपाय को कर लेते हैं तो आपकी जो भी मनोकामना होगी वह पूर्ण हो जाएगी। चाहे आपकी मनोकामना कुछ भी हो, चाहे रोग से आप पीड़ित हों, धन से पीड़ित हों, संतान प्राप्ति के लिए करना चाहते हों या विवाह के लिए, व्यापार के लिए, जो कुछ आपकी मनोकामना है वह पूर्ण हो जाएगी। दोस्तों, महाशिवरात्रि का एक ऐसा दिन होता है जो आप श्रद्धापूर्वक, विश्वासपूर्वक भगवान शिव और माता पार्वती से जो कुछ मांगेंगे वह सब कुछ आपके मांगने से ज़्यादा मिलेगा। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं वीडियो कि आपको महाशिवरात्रि के दिन क्या करना है। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन सर्वप्रथम आपको जल्दी जगना है। जैसे आप जल्दी तो रोज़ ही जगना चाहिए, लेकिन महाशिवरात्रि के दिन देर तक नहीं सोना चाहिए। सुबह जल्दी उठें और जैसे आप पूजा पाठ करते हैं, भगवान सूर्य को जल देते हैं, अपने घर के मंदिर में पूजा पाठ करते हैं, उस तरह से आप पूजा पाठ कर लें, शिव मंदिर जाएं, जो भी आपको पूजा करना है वो पूजा पाठ कर लें। लेकिन उस दिन आपको एक विशेष काम करना है। दोस्तों, उस दिन रात में Shivratri, आप जानते हैं Shivratri 8 मार्च 2024 को दिन पड़ रहा है और 8 मार्च के दिन दिन जो है शुक्रवार पड़ रहा है, माता लक्ष्मी का दिन पड़ रहा है। तो इस दिन अगर कोई भी उपाय करते हैं तो आपको उसका कई गुना फल मिलेगा। तो दोस्तों, उस दिन आपको, उसके पहले आप मिट्टी लेकर के आए। मिट्टी कहाँ से लेकर के आना है? शिवलिंग बनाने के, के लिए, शिवलिंग का निर्माण करने के लिए अगर आपको मिट्टी नहीं मिल पाती है तो रामरज मिट्टी से आप बना सकते हैं। लेकिन सबसे अच्छा आपको होगा किसी पीपल वृक्ष के नीचे से आप मिट्टी लेकर के आएँ, या किसी नदी जो होती है, नदी के तट से साफ सुथरी मिट्टी लेकर के आएँ और उस मिट्टी पर गंगा जल छिड़क करके रख दें। और जब आपको शिवलिंग बनाना हो तो उस दिन शाम के समय आप शिवलिंग का निर्माण करें। दोस्तों, मिट्टी के शिवलिंग का आपको निर्माण करना है और कम से कम अपने चार अंगुल मान के चलिए, चार अंगुल के आसपास का आपको शिवलिंग बनाना है। शिवलिंग का निर्माण करने के बाद उस शिवलिंग का चारों पहर में आपको पूजन करना है। अगर उस दिन आप व्रत रख सकते हैं तो आप व्रत रखें, अगर व्रत नहीं रख सकते हैं तो फलाहार वगैरह खा करके, लेकिन नमक वाला चीज़ें आप न खाएं तो बेहतर होगा। नमक वाले चीज़ें नहीं खाना है। और उस दिन आपको पूरी रात जागरण करना है दोस्तों, पूरी रात जगना है। तो उस शिवलिंग का निर्माण कर लें और पहले पहर में की पूजा, दूसरे पहर की पूजा, तीसरे पहर की पूजा और चतुर्थ पहर की पूजा आपको उस दिन करना है। शिवलिंग का निर्माण करने के बाद वहाँ एक घी का दीपक, गाय के घी का दीपक आप प्रज्वलित कर दें जो पूरी रात जगेगी और उस दिन आप दिन में व्रत रखेंगे। दोस्तों, अगर विवाह के लिए करना चाहते हैं, जो हमारे बच्चे हैं, बच्ची हैं, उनका विवाह नहीं हो पा रहा है, तो उस दिन आपको क्या करना है, शिवलिंग का जैसे चाहें आप पूजा पाठ करें, उस पर बेलपत्र चढ़ावें, धतूरा चढ़ावें, लेकिन विवाह के लिए अगर करना चाहते हैं तो कम से कम सवा लीटर गाय की दूध ले लीजिएगा। गाय का दूध लेकर के सवा लीटर और उसमें केसर डाल लीजिएगा। केसर डाल करके उससे शिवलिंग का अभिषेक करना होगा। सवा लीटर दूध से आपको चारों पहर में, जैसे आप पूजा पाठ करना चाहते हैं पूजा पाठ करें, लेकिन केसर वाले दूध से चारों पहर में शिवलिंग का अभिषेक करना होगा। और आपको जय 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 राज किशोरी वाला मंत्र कम से कम इक्यावन पाठ करना होगा और रात भर जाग, जागरण करना होगा। अगर ऐसा आप करते हैं तो आपके विवाह में जो भी विलंब आ रहा है वह दूर हो जाएगा और आपका विवाह जल्द से जल्द हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप धन से पीड़ित हैं, धन से पीड़ित हैं तो जैसे आप दिन में पूजा पाठ करते हैं, पूजा पाठ कर लीजिए, शिव मंदिर में जाकर के जो पूजा पाठ करते हैं कर लीजिए, और शाम के समय आपको शिवलिंग का निर्माण करना है। जैसे बताया हमने, शिवलिंग का निर्माण कर लीजिए, पूजा पाठ शिवलिंग का जैसे करना चाहते हैं कर लीजिए, लेकिन आपको धन प्राप्ति के लिए सवा लीटर गन्ने का रस ले लीजिए और गन्ने के रस से चारों पहर का अभिषेक आपको करना है। चारों पहर आप गन्ने के रस से अभिषेक करेंगे और पाँच पाँच आपको कमल गट्टे का बीज अर्पित करना है, यानी एक पहर में पांच कमल गट्टे का बीज आपको अर्पित करना है। अगर ऐसा आप करते हैं, वहाँ दीपक भी आप जला लीजिए, ठीक उसी तरह से आप वहाँ दीपक प्रज्वलित कर लें जो पूरी रात जलती रहेगी और पूरी रात आपको जागरण करना है, भगवान शिव की पूजा आराधना करना है। तो वहाँ पे पाँच पाँच कमल गट्टे की बीज आप चढ़ाएंगे और अभिषेक करेंगे गन्ने के रस से। अगर आप ऐसा करते हैं तो दोस्तों आपके धन संबंधी जो भी समस्या है वह दूर हो जाएगी। दोस्तों उस दिन श्रद्धा और विश्वास के साथ जो भी आप माता पार्वती भगवान शिव से मांगेंगे वह जरूर आपको प्राप्त होगा। अगर आप बीमारी से पीड़ित हैं, आप बीमारी से घिर चुके हैं, बीमारी आपकी ठीक नहीं हो रही है, ज़्यादा उसमें धन व्यय हो रहा है, तो आपको उस दिन रात में जागरण करना है, भगवान शिव की पूजा आराधना करना है और महामृत्युंजय महामृत्युंजय मंत्र का आपको जप करना है। चारों पहर में महामृत्युंजय जप करेंगे आप और मृत संजीवनी का पाठ आपको करना है। दोस्तों ऐसा अगर करते हैं और आप जो अभिषेक करेंगे, अभिषेक में आपको कुशा के जल से अभिषेक जरूर करना है। यह रोग मुक्ति के लिए बहुत ही कारगर आपको सिद्ध होगा। दोस्तों कुशा के जल से आप रोग मुक्ति के लिए अभिषेक भगवान शिव का करेंगे। अगर ऐसा आप करते हैं तो बीमारी के लिए बहुत ही रामबाण उपाय है। इस उपाय को आप कर सकते हैं। दूसरी चीज़ मैं बताऊंगा दोस्तों, अगर आप पति पत्नी में प्रेम नहीं है, पति पत्नी में झगड़े हो रहे हैं, विवाद हो रहे हैं, तो आप इस दिन बहुत ही शुभ समय है, इस उपाय को जरूर कर लीजिए। दोस्तों आप पार्थिव शिवलिंग का निर्माण करेंगे, जैसे हमने बताया उस तरह से पार्थिव शिवलिंग का निर्माण कर लीजिए और चारों पहर में उसकी पूजा आपको करनी होगी। और वहाँ पे माता पार्वती और भगवान शिव यानी शिव परिवार का एक फ़ोटो रख लें और शिव फोटो परिवार का फ़ोटो रखने के बाद जो आप शिवलिंग बनाए हैं, कलावे से फ़ोटो और शिवलिंग का आप गठबंधन कर दीजिए। गठबंधन करने के बाद आप शिव सहस्त्र नाम का पाठ ग्यारह या इक्कीस पाठ आपको करना है और चारों पहर की पूजा करना है। अगर ऐसा आप करते हैं तो जो पति पत्नी के बीच प्रेम नहीं है, अनबन है, झगड़े लड़ाई हो रहे हैं, वह दूर हो जाएंगे। दूसरी चीज़ मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर अपना घर आपके पास नहीं है, घर के लिए परेशान हैं, तो दोस्तों घर कोई छोटी चीज़ें नहीं होती हैं। अगर इसके लिए आप भगवान शिव की पूजा करते हैं तो उस दिन खीर का आपको दान करना चाहिए। उस दिन आप खीर बना करके किसी गरीब को या किसी गरीब ब्राह्मण को आप ज़रूर दान करें और खीर का ही आपको रात में भगवान शिव का भोग लगाना है। भगवान शिव को अर्पित करना है। और किसी मंदिर में अगर खीर बना करके दान करना चाहते हैं तो दान कर सकते हैं या कुछ पैसे दान कर सकते हैं। उस दिन रात में आपको शिवलिंग बना करके आपको खीर उनके ऊपर ज़रूर अर्पित करना है। अगर ऐसा करते हैं तो आपको अति शीघ्र घर की प्राप्ति होगी, आपका घर बन जाएगा। दूसरी चीज़ मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर सरकारी नौकरी के लिए परेशान हैं, सरकारी नौकरी के लिए परेशान है, सरकारी नौकरी में या प्रमोशन के लिए परेशान हैं, तो उस दिन आपको किसी भी शिव मंदिर में अगर घंटा बांधते हैं दोस्तों, एक घंटा पीतल का खरीद लीजिए और ले जा कर के उस दिन अगर बंधवा देते हैं तो सरकारी नौकरी के लिए यह रामबाण उपाय है या प्रमोशन के लिए आप इस उपाय को करके देखिए। घंटा अगर बांधते हैं तो ज़रूर इसमें आपको लाभ मिलेगा। दूसरी चीज़, अगर आप काल सर्प दोष से, आपकी कुंडली में काल सर्प दोष के लिए परेशान हैं तो यह बहुत ही शुभ समय है। Shivratri के दिन आप सुनार की दुकान से एक नाग नागिन तांबे का या चांदी का आप बनवा लें। दोस्तों सस्ता ही मिलता है, कोई बहुत महंगी चीज़ें नहीं है, छोटा छोटा बनवा लें और किसी भी शिव मंदिर में चले जाएं, वहाँ शिव मंदिर में जा कर के शिवलिंग के पास रख करके जैसे आप पूजा पाठ करते हैं उस तरह से पूजा पाठ कर लें। उसके बाद में जिसको काल सर्प दोष है उस नाग नागिन को लेकर के आ किसी बहते हुए पानी में उसका विसर्जन कर दें। दोस्तों आपको काल सर्प दोष से मुक्ति मिल जाएगी। यह काम आपको Shivratri के दिन करना है और यह काम आप Shivratri के दिन अंधेरा होने से पहले इस काम को आप कर लें। दोस्तों काल सर्प दोष से मुक्ति के लिए रामबाण उपाय है। इस उपाय को काल सर्प दोष मुक्ति के लिए जरूर आप कर लें। अगली और अंतिम चीज़ें मैं बताना चाहूँगा दोस्तों, अगर कोई भी मनोकामना है, आप बहुत से उपाय कर चुके हैं, वह आपकी नहीं पूर्ण हो पा रही है, तो यह Shivratri बहुत ही विशेष है। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बन रहा है। दोस्तों इस उपाय को आप कर लीजिए। Shivratri के दिन किसी भी बेल वृक्ष के नीचे आप एक गाय के घी का दीपक प्रज्वलित कर दीजिए। आपको कुछ नहीं करना है, ले जा कर के गाय के घी का एक दीपक ले जाइए और वहाँ रख करके पैर छू लीजिए। बेल वृक्ष के नीचे एक दीपक जलाने के बाद रात के समय आप अगर शिव मंदिर आपके नज़दीक है, जला सकते हैं, तो शिव मंदिर में एक अखंड दीपक आप प्रज्वलित कर दें, जो पूरी रात गाय के घी का दीपक ले जा कर के पूरी रात शिव मंदिर में वो जलता रहे। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो दोस्तों एक दीपक बड़ा ले जा कर के एक ऐसा दीपक जो बुझे ना और ले जा कर के किसी भी शिव मंदिर में उसे रख दें और उसको प्रज्वलित कर दें और ये मान करके कि पूरी रात यह जले और आपके घर चले आना है। घर आकर के पूरी रात आपको जागरण करना है और ओम नमः शिवाय मंत्र का अगर आप जाप करते हैं तो आपकी मनोकामना जरूर पूर्ण हो जाएगी। दोस्तों, इस उपाय को कर लीजिए। तो दोस्तों, यह उपाय कैसा रहा, यह वीडियो आपको कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद।